गुरू नानक इंटरनेशनल स्कूल के इस समर कैम का हुआ समापन जून में स्विमिंग क्लासेज होंगी चालो। इस समर कैम के लगबग 98 बच्चों ने पार्टिसिपेट किया जिसमें कुल 6 ग्रूप थे। इसकाई सर्फर, रिवर राइटर, नेचर, नेविगेटर, वाइल्ड रूवर, डेजर्ट ड्राइवर्स, पिंक पॉन्गर्स और इन बच्चों ने इन दस दिनों में समर कैम का बहुत लुफत उठाया जिसमें सभी बच्चों ने आर्चरी, होर्स राइडिंग, सुमिंग, राइफल, सुटिंग आधि को सीखा और इसके अलावा कुछ अन्य अक्टिविटी जैसे की जोर्बिंग, रोलर, जोर्बिंग, फाइट, होवर बोर्ड इन सभी कल लुफत उठाया, स्कूल के बच्चों ने माता पिता को आज स्कूल बुला कर सर्टिफिकेट डिस्टिब करवाया तो थे बच्चों के माता पिता ने मैनेजमेंट को स्विंग क्लासेज और आगे चलाने के लिए का हा और गुरु नानक, इंटरनेशनली स्कूल बहुत ही जल्द जून में स्विंग क्लासेज चालू करेगा मैं गुरु नानक स्कूल में केंप चला है कितनी दन से चला है और क्या कुछ इसमें था यह समर्कम जो है 11th of May से स्टार्ट हुआ था एं तोड़ेस 20th of May today is a closure ceremony and certificate distribution of the camp जिसमें बच्चों ने बहुत enjoy किया इसमें swimming, archery, rifle shooting, hover boat, sumo fight, zorbing roller, zorbing fight यह सारी activities जो है इसमें हुई बच्चों ने बहुत enjoy किया और सारे parents बहुत ही खुश है बिकाज उन्होंने का कि ऐसा summer camp उनके बच्चों ने कभी भी enjoy ने किया इवन बच्चे दस दिन में थकने के बाद भी they want this summer camp to be increased for 10 more days but हम और increase तो ने कर सकते हैं but we promise to the people of Shivpuri कि बहुत जल्दी winters में हम जो है उनके लिए एक summer camp फिर से लेकर आएंगे Thank you मैं कोई संकित देना चाहूंगी संदेश जो चातरों को श्रीपूरी शेहर के चातरों को मैं यही देना कहना चाहूंगी कि बच्चों ने जिस तरह से एक लगन से इस एक लवव ग्रूप of sports education के साथ बहुत कुछ सीखा ऐसे ही सारे बच्चे वो किसी भी फिल्ड में उतरना चाहें वो जो भी बनना चाहें अगर वो अपने टागेट एक गोल सेट करके उसमें उतरे जिस तरह एक लवव ने अपना एक टागेट बनाया था और बिना गुरू के उसने बहुत कुछ सीखा था इसी तरह से अगर बच्चे अपना टागेट एक गोल सेट कर लें अपने फ्यूचर के लिए तो उन्हें सक्सेस तक बचाने के लिए कोई नी रोक सकता